Hello everyone, welcome back to my channel. आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स का एक नोटिफिकेशन जो है आउट हो चुका है। और इस नोटिफिकेशन की बात करें तो ये रिक्रूटमेंट की जाएगी meritorious sportsman and womens to the post of the head constable general duty against sports quota 2023 इनके इन CISF, ठीक है। तो जहाँ ये नोटिफिकेशन निकाल दिया गया है, मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 30 अक्टूबर से इसकी जो है ऑनलाइन सबमिशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और 28 नवंबर तक इसके जो है लास्ट डेट रहेगी। और ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है ये मांगा गया है जहाँ पे मेल और फीमेल्स के लिए Indian citizens for filling up 215 vacancies है इसमें हेड कांस्टेबल की जनरल ड्यूटी की against sports quota 2023 in central industrial security force. In pay level की बात करें तो 25,500 से लेके इक्यासी हज़ार एक सौ रुपया। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन जो होगी आपकी ऑनलाइन मोड होगा और रिक्रूटमेंट जो होगी shall have the following two stages में होगी। फर्स्ट स्टेजेस के अंदर आपका ट्रायल टेस्ट होगा, प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, फिर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंटेशन की जाएगी और सेकंड जो स्टेज होगी आपकी मेडिकल एग्जामिनेशन की होगी और verification of required eligible certificate document including sports certificate with the original will be carried out at the time of documentation, ठीक है। और वैकेंसीज जो है हेड कांस्टेबल की against sports quota will be filled on all India basis, on all India basis के ऊपर ये रिक्रूटमेंट जो है इसको फिलअप किया जाएगा। और फाइनल जो रिजल्ट होगा इसको डिक्लेयर किया जाएगा on the basis of marks secured by the candidates during the course of proficiency test. और इसके साथ साथ कॉल अप जो letter admit card for all stages for recruitment ये इशू किए जाएंगे आपको online mode only at C S F, C I S F recruitment website है जहाँ से आप इसको कर सकते हैं। तो पे स्केल जहाँ पे मैंने आपको बताया पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार, नेशनलिटी इंडियन होनी चाहिए। और कुछ इस तरीके से मेन की वैकेंसीज है, इवेंट वेट कैटेगरी क्या क्या रहने वाली है ये क्लियरली जहाँ पे मेंशन किया गया है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके साथ साथ मैन वैकेंसीज की बात करें तो 48 के जी वीमेंस वैकेंसीज की बात करें तो वेट कैटेगरी के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली जहाँ पे मेंशन किया गया है। और ये पूरी की पूरी जहाँ पे आप देख सकते हैं तो ग्रैंड टोटल अगर देखें तो 147 प्लस 168 ये वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी। और जहाँ पे जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें वो मैं आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर जहाँ पे बताने की कोशिश करूँगा। ट्वेल्थ पास आपकी होनी चाहिए एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में with credit of representing state national international in games sports and athletes. और एज लिमिट की बात बात करें तो 18 से लेकर 23 साल तक आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की बात करें तो पाँच साल की जहाँ पे एज लिमिट की रिलैक्सेशन मिलेगी। अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए तीन साल की और डिपार्टमेंटल जो कैंडिडेट होंगे इनके लिए यहाँ पे 45 year for S C S T in upper age limit और 40 ईयर रहेगी general E W S O B C in upper age limit. तो ये आपके डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स के लिए ये रहने वाली है, ठीक है। तो जहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्लियरली जहाँ पे मेंशन किया गया है। फिजिकल टेस्ट होगा, फिर आपका फीमेल जहाँ पे फीमेल कैंडिडेट्स के लिए क्या क्या जहाँ पे क्राइटेरिया रखा गया है। उसके बाद वेट मेडिकल जहाँ पे आई सेट्स हो गया, और जहाँ पे अप्लाई कैसे करना आपने, तो एप्लीकेशन जो होगी आप इसको सबमिट कर सकते हैं ऑनलाइन मोड पे। C I S F R E C double T I उसके बाद dot C S F dot G O V dot in, तो ये इसकी वेबसाइट है जहाँ से आप इसको कर सकते हैं। और जहाँ पे जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताने की कोशिश करूँगा। और लास्ट डेट जो रहेगी आपकी अट्ठाईस नवंबर 2023 रहेगी। और एप्लीकेशन फ़ी जहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, लास्ट में आपकी एप्लीकेशन फ़ी बचती है तो हंड्रेड रुपीज़ आपकी एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है। Female कैंडिडेट्स और those candidate belonging to schedule caste schedule tribe categories are exempted from the payment of application fee. इनके लिए जो फ़ी है वो नहीं रखी गई है, ठीक है। और जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें एडमिशन जो होगा सारा का सारा आप क्लियरली जहाँ पे देख सकते हैं। तो ये अपडेट है जहाँ पे जितने भी कैंडिडेट्स हैं आप इसके लिए अप्लाई ज़रूर कर कीजिएगा। तीस अक्टूबर से इसके फॉर्म लगना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो स्पोर्ट्स कोटे की जो वैकेंसीज हैं हेड कांस्टेबल की, जिसमें आपकी 215 जो वैकेंसीज हैं उसको आउट किया गया है। और 30 अक्टूबर से लेके 28 नवंबर तक फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये थी आज की इंपॉर्टेंट अपडेट। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.